पूरे साल में होने वाली चुट्टियों की क्योंके बचों सबसे जादा क्या पसंद है बस में वाली चुट्टियों के millennia नया वर्स हमारा शुरू हो रहा है मिलेंगी ही मिल dale है चलिए तो आज हम इस पर बात करते हैं इस वीडियो को आप लोग पूरे साल तक समाल के रख सकते हैं तो डाउनलोड कर लीजिएगा क्योंकि ये जो आपकी वीडियो है ये आपका पूरा काम आने वाली पूरे साल कि आपको कब-कब स्कूल जाना है कहीं आप गुमने जाना चाते हैं तो कब आपकी स्कूल की छुट्टी है ये आपको सब बदा चल जाएगा सर्फ एक छोटी सी वीडियो में चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं अगर आप चैनल पे नहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे लाइक कर दीजे वीडियो को और शेयर कर लीजे अपने फ्रेंड्स के साथ चलिए तो अम लोग देखते हैं देखे बिटा आपको पते हैं संडे हमाई चुट्टी रहती है इसमें तो कोई दोन बात है नहीं दूसरी बात ही होती है कि सेकंड सेड़ेडे हमेशा आप लोगों का हाफडे होता है अगर आप 10th और 12th क्लास में हैं तो आपका हाफडे नहीं होता है राइट चलिए तो अब देखे यहां पर हम बात करते हैं ऐसी होलिडेज जो हमाई कह जाते हैं गैजिटेट हॉलिडेज जो 100% छुट्टिया होती ही होती है तो सबसे पहले जो शुरुबात होती है वो आपकी 26 जन्वरी से होगी है ना 26 जन्वरी हमारा गरतंत्र दिवस है यह आपका वेनस्डे को पढ़ रहा है तो आपकी इसकी छुट्टी 100% रहेगी सुरी थर्स्टी है ना दुरस्पतिवार थर्सडे को पढ़ लाए ठीक है उसके बाद आपक इसके बाद आपके गुड़ फ्राइडे की साथ अपरैल को है फिर इदुल फित्र है बाइस अपरैल की बुद्पुर्णिमा है पांच मई की तो आप देखते चलिए यह आपकी छुट्टी को की लिस्ट है ठीक है इदुल अजहा इदुल जोहा जिसे हम लोग बोलते हैं जिसे बोला जाता है उसकी 29 जून को 29 जून है उसकी चुट्टी आपकी फिर मोहरम की है आपके यानि 10 मोहरम को जो चुट्टी होती है यानि 29 जुलाई को एक चुट्टी यह मिलने वाली है फिर सवतंत्र दिवस आ जाएगा यानि 15 अगस्त उसके बाद जन्माश्टमी जो आपको पढ़े गया यह आपकी पूरी एक हफ्ते की चुट्टी होती है आप लोग भी जानते हैं जिसे हम लोग ऑटम ब्रेंप के नाम से भी जानते हैं तो तक्रीबन पाच्छे दिन से चुट्टिया शुरू हो जाती हैं हम मानके चलते 20 अक्टूबर के करीब से आप लो तो आपको पते हैं तीन दिन तक लगातार हमें चुट्टी मिलती है दीपावली की तो तीन चुट्टियां वह रहने वाली फिर गुरू नानक जैनती है 27 नामबर को आपकी उसकी चुट्टी है उसके बद क्रिस्मस की 25 दिसम्मर की चुट्टी है और जैसा कि आप लोग ज पता है कि आपकी समर ब्रेक रहता है आपका समर विकेशन जिसे हम लोग कहते हैं मई और जून में तो वो भी आपका रहेगा तो एक छोटी से लिस्ट थी अब इसके इलावा कुछ चुट्टियां आपकी ऐसी होती है जो आपकी वेकल्पिक होती है वेकल्पिक का मतलब यह आपको दिखाई जारी है एक तारीक को आपको नव वर्ष की मिल गई इसके बाद 14 जनवरी को आपकी मका सक्रांती की चुट्टी होगी है ना ओंगल की चुट्टी हो भी सकती है यह तो रविवार है वैसे हमें चुट्टी का कुछ नहीं करना है इसके बाद बसंद पंचम इसके बाद देखें यहां पर शुक्रवार की एक और चुट्टी दी गई है वैसाखी की है ना तो इस तरह से यहां पर कुछ आपको मैं एक देखें घमात लुट्टी के चुट्टी यहां होती है जो अगर देना चलता है और और नहीं देना चाहें जोड़ सकते हैं यह चीजे यह आपको कुछ ऐसे टेवार जिनकी चुट्टियाँ हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती बाकि जैसे भी स्कूल से अपडेट आता है तो उसके लिए जोड़ सकते हैं से टेलेग्राम को आप लोग जॉइन कर सकते हैं महां पर आपको अपडेट मिल जाते हैं ठीक है चले तो यह चोटी सी वीडियो थी जो उने छुट्टियों के लिए बनाई है तो आप लोग इसको फॉलो कीजिए इसको अपने पास समाल के रखिए और इसी कहसाब से अपनी क अपने की तैयार है किसी भी आसायमेंट को पूरा करने की तैयार है तो यहां से कर सकते है चलिए तो उम्मीद को वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक को शियर किजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फो वाचेंग